नमस्कार दोस्तों मैं अलका स्वागत करती हूँ आपका अपने एक्सिलेंस प्रेमली में जहां आज हम जानेंगे सकल घरेलू उत्पाद एवं शेत्र के बारे में सकल घरेलू उत्पाद GDP हमें भारत और इसके पड़ोसी दो देश चीन और पाकिसान इन तीनों के GDP मतलद सकल घरेलू उत्पाद के बारे में जाना है और इनके प्रात्मीक दीतिय त्रतिक शेत्र के बारे में जाना है तो एक वर्ष की समयाओदी में वस्तूओ और सेवाओ के उत्पादन से जो कोई मोद्रिक राशी प्राप्त करता है, मोद्रिक मतलब जिसे मुद्रा में माप सकते हैं, या इन वस्तूओ सेवाओ का जो अंतिम मुल्य होता है, देश को जो प्राप्त होता है, वही अंतिम मुल या वही मोद्रिक धनराशी GDP कहलाती है एक देश एक वर्ष की समयाओदी में वस्तो सेवव को उत्पादन से जो कोई धनराशी प्राप्त करता है उस धनराशी को हम क्या कहते है GDP या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि एक देश वस्तो और सेवव को उत्पादन से या वस्तो सेव तो यहां अब हम पढ़ते हैं क्या बताया गया है तो बताया गया है कि चीन के बारे में विश्व में बहु चर्चित एक मुद्दा उसके सकल घरेलू उत्पाद में ब्रदी है पहले नंबर पर सबसे ज्यादा GDP कौन से देश की अमेरिका की और दूसरे नंबर पर है चीन की तो यहां हम भारत चीन पाकिस्तान की बात करते हैं तो यहां भारत तो पाकिस्तान से आगे कोंसा है चीन तो सबसे ज्यादा GDP किसकी है चीन की विश्व में दूसरे नंबर पर चीन के GDP आती है चीन का सकल घरेलू उत्पाद 22.5 ट्रिलियन विश्व में दूसरे इस्तान पर हैं भारत का संकल घरेलु उतका नो दिश्मलो तीन प्रियोन तबाट पाकिस्तान का संकल हुआरे लुत वन आरो दूसे नंबर बहुत पर भारत घृ जबन बहुत धेनी है जबकि विश्फु में देख जाये तो पहले नंबर पर अमेरिका है और दूसरे नमबर पर चीन है तो यहां सकल गरेलु उत्पाद में वाशिक उस्तर सम्रद्धी बताए गए उनीस सो असी और दोजा सत्रा की मत्सब हम यहां उनीस सो असी और नबे के बीच की GDP देखेंगे और 2015 और 2017 की GDP देखेंगे तो यहां भारत चीन और पाकि 10.3 मतलब की भारत से डबल भारत 5.7 तो चीन 10.3 है और वहीं पाकिस्ता 6.3 है तो पहले नमबर पर चीन दूसरे नमबर पर भारत तो तीसे नमबर पर पाकिस्तान है और 2015 से में तो जाँ 15 से सत्रा में वाशिल समर्द्侍दर वाश्च समी दैथ 5.7 से 7.3 हो जाती है मतलब भारत की बढ़ जाती है उसी तरीके से पाकिस्तान की 6.3 से 5.3 हो जाती हो मतलब कम गढ जा ती है तो यहां GDP हमने देखी 1980 से 90 के बीच की समरद्धी दर देखी भारत चीन पाकिस्तान की और 2015 से 17 की देखी फिर आगे इस दर के बारें बताया गया है कि 1980 के दश्रक में पाकिस्तान भारत से आगे था पाकिस्तान भारत से आगे था भारत की 5.7 थी जबकि पाकिस्तान की कितनी थी 6.3 थी तो 1980 से 90 के दश्रक में पाकिस्तान भारत से आगे था वहीं 2015 सत्रा में वह भारत से पीछे रे गया भारत 7.3 था तो पाकिस्तान 5.3 पर था चीन की संवरती दोहरे अंकों में थी बारत की 5.3 थी तो चीन की 10.16 भारत सबसे नीचे था मतलब पहले नमबर पर तो चीन दूसरे पर पकिस्तान आ रहा था और तीसरे पर भारत आ रहा था यह देखो पहले पर चीन हमने पढ़ा था दूसरे पर पाकिस्तान आ रहा है और तीसरे नंबर पर यहां पर भारत था फिर आगे बताया गया है हमने पढ़ा था दोज़ा पंद्रा गयों हरों मैं कि भारत की संवर्दी दर बड़ी वाइब कौइट से रहे है जबके चीन और पाकिस्तान की खट गई थी कुछ विद्वानिगों का मत था कि पाकिस्तान में 1888 में प्रारम की गए सुधाय प्रक्रिया तदा राशनीतिक इस लंबी उदी में प्रवर्दी का मुख्य का रहता जब चीन 2018-90 में डबल हो रहा था दो बताया आपके दोहरे अंकों में थी चीन की GDP भारत की 5.3 तो चीन की 10.3 तो यहां बताया गया तो चीन 2015-2017 में पीछे कैसे रह गया तो पीछे रहने का कारण उसकी सुधाय प्रक्रिया तता राशनीतिक इस्तिता में लंबे उदी में मतलब कि वहां की पॉलिटिकल जो थी वह सही नहीं थी इस कारण वह पीछे रह गया वहां पे जो पॉलिटिकल था जो पॉलिटीशन थ वह काम नहीं करता था वहां की सेना जो वही होती थी वह काम होता था तो उसकी संप्रत्ति-धर्ट पार तिकार का महती है करते solely करते हैं तो अब यहां देखें कि विभिन शेत्र में नियूप्त लोग सबकर गरेलू उत्पाद में उगदान कैसे देते हैं पिछले खर्ण में बताया गया था चीन और पाकिस्तान में भारत के अपेक्षा नगर में रहने वाले लोगों का अनुपात अधिक था इसके पहले जो हमने टॉपिक पढ़ा था कौन सारा टॉपिक पढ़ा था जनाम की संकेतन में तो उसमें हमने पढ़ा था चीन और पाकिस्तान में भारत के पेक्षा नगर में रहने वाले लोग जादा थे भारत में कम और चीन और पाकिस्तान में जादा थे चीन में इस्थला क्रती तता जलवाई धिशाओं के कारण क्रशी के लिए उप्यूपत शेत्र अपिक्षाकत कम थे अर्थार कूल भूमी शेत्र का लगबग 10 प्रतिशते मतलब वहाँ को जो भूमी उसमें 10 प्रतिशत पर ही खेती होती थी चीन में कूल क्रशी योग भूमी भूमी भारत में क्रशी शेत्र का केवल 40 प्रतिशते चीन में क्रशी के लिए आपने ग्रेट लिप फारवेट अभियान के बारे में पढ़ा होगा और इन ग्रेटली फारवेट से क्या हुआ था अभियान सक्सेस नहीं हुआ था इसमें अले गरीबी बड़े मात्रव फेल गई थी भूपमरी जिस समस्य आ गई थी अकाल की स्थती आ गई थी चीन में और कम्यून सिस्टम भी लागू किया था चीन में जिसमें परिवारों के तो देखते हैं अगे वर क्या बताया गया है तो बताया गया है उससी के दश्षक तक चीन में असी प्रतीशत से भी अधिक लोग जीवीका के एकमान साधन के रूप में क्रशी पर निरबढ थे उस समय से सरकाने लोगों को क्रशी कारे त्याग ने और हस्त शिल्पानी जिता परिवन जैसी गतिवीदिया अपनाने के लिए प्रेविल किया क्योंकि क्रशी शेतर से वहां 3 मिलियन लोगों की मृत्यू हो गई थी मतलब क्रशी पर इतना जोड़ ढिया ज्राता में अभियान में nove जर्शी में सकल व्रधित मुलिया साथ परिषात में योगदान दिया मतलब 1968-17 में 27 परिषात्य सच क्रशी में चीन का 87 परिषात में लोगल करशी में लगे तो उस क्रशी का योगदार सकल गरेल उत्पाद में कितना रहा साथ प्रतिशत अब इन आखड़ों को हम इस टैबल से समझेंगे सकल वर्धित मुल्य में योगदान और कारिबल का वित्रण मतलब कि इस GDP में कितने परसेंट लोग लगे थे तो क्रशी शेत्र जो बताया गया है कि भारत को क्रशी शेत्र से 16% GDP प्रापत होती थी तो चीन को 7% हमको पता है कि चीन की जिन स्थ्ठया चीन में क्रशी शेत्र कम था इसलिए वहांपर जीडीपी में योगदान भी चीन का कम ही होगा और पाकिस्तान का सबसे ज़दा था 24 प्रतिशत तो उसी तरीके से क्रशी शेत्र में भारत के 43 प्रतिशत लोग लगे हैं और आज भी भारत एक क्रशी प्रतार देशिक यहां की सबसे ज़दा जिन संक्या क्रशी पर निरबर है तो चीन में केवल 26 प्रतिशत लोग लगे हैं तो पाकिस्तान में 41 प्रतिशत उसी तरीके से द्विति शेत्र देखेंगे उद्योग का प्रात्रिक शेत्रोग्या क्रशी दिति शेत्रोग्या उद्योग तो उद्योग से भारत को उद्योग GDP में उद्योग का कितना प्रतिशत योगदान था भारत में तो 30 प्रतिशत GDP प् पाकिस्तान का 19 प्रतिशत मतलब पाकिस्तान का सबसे कम था उद्योगों में भारत में 25 प्रतिशत लोग लगे थे चीन में 28 प्रतिशत लगे थे क्योंकि सबसे ज्यादा GDP में योगदान चीन में ही दिया जा रहा है मतलब उद्योग सबसे ज्यादा योगदान चीन में है सेवस्याइटर का योगदाण 54% था GDP में beauty पाकिस्तान का 52% और पाकिस्तान का 50% था भारत। नीज में 22% लोग लगे थे, 250% और पाकिस्तान के 35% उस कल दगा के बेशुनस के तरिशन आप प्रात्मीक दीथिये तynिस्तिक शेट्ट नीज में बता सकते हो कहने का मतलब है आप ये बता सकते हो क्रशी उद्योग सेवा शेत्र को लेकर इन तीन पॉइंट को लेकर और इनके आपड़ों को याद रख कर कि भारत में क्रशी शेत्र मतलब पाकिस्ता प्रात्मिक शेत्र जो होता है क्रशी शेत्र उस क्रशी शेत्र का भारत की जी कि 7% जंसंख्या क्रशी शेत्र में लगी थी या क्रशी शेत्र से चीन को 7% जीडीपी प्राप्त होती थी कुछ इस तरीके साथ बता सकते हो और इसी तरीके से उद्यों को सेवा शेत्र के पॉइंटां बता सकते हो अगर फिर भी कोई डाउट है तो जल्दी से डाउट को क्लियर करो ताकि मैं इसका अगला टॉपिक स्टार्ट कर सको